तो गाइज आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बेडरूम से रिलेटेड वोकेबलरी हिंदी और इंग्लिश में, वो भी पिक्चर के साथ। तो चलिए गाइज बिना देरी के शुरू करते हैं। गाइज आज का हमारा पहला वर्ड है दरी या गलीचा। गाइज दरी या गलीचे को हम इंग्लिश में बोलते हैं कारपेट। नेक्स्ट है मसनद। गाइज मसनद को हम इंग्लिश में बोलते हैं बोलस्टर। हमारा अगला वर्ड है अलार्म घड़ी। गाइज अलार्म घड़ी को हम इंग्लिश में बोलते हैं अलार्म क्लॉक। कुर्सी। गाइज कुर्सी को हम इंग्लिश में बोलते हैं चेयर। पलंग, जिस पर हम सोते हैं। तो गाइज पलंग को हम इंग्लिश में बोलते हैं बेड। कंबल। गाइज कंबल को हम इंग्लिश में बोलते हैं ब्लैंकेट। अगला वर्ड है पर्दा। गाइस पर्दे को हम इंग्लिश में बोलते हैं कर्टेन। गद्दा, जो कि मोटा होता है और इसको बेड पर बिछाया जाता है। तो गाइस गद्दे को हम इंग्लिश में बोलते हैं मैट्रेस। दर्पण, जिसमें हम अपनी शक्ल देखते हैं। तो गाइस दर्पण को हम इंग्लिश में बोलते हैं मिरर। तकिया। तकिए को हम इंग्लिश में बोलते हैं पिल्लो। नेक्स्ट है रजाई। गाइस रजाई को हम इंग्लिश में बोलते हैं क्विल्ट। कालीन, या फिर हम इसको गलीचा भी बोल सकते हैं। तो गाइस कालीन को हम इंग्लिश में बोलते हैं रग। चादर। चादर को हम इंग्लिश में बोलते हैं बेडशीट। अलमारी। गाइस अलमारी को हम इंग्लिश में बोलते हैं वार्डरोब। अगला वर्ड है श्रृंगार पटल, जिस पर हम मेकअप करते हैं। तो गाइज इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं ड्रेसिंग टेबल। पंचांग। पंचांग को हम इंग्लिश में बोलते हैं कैलेंडर। नेक्स्ट वर्ड है दराज। गाइस दराज को हम इंग्लिश में बोलते हैं ड्रावर। दूरभाष यंत्र। दूरभाष यंत्र को हम इंग्लिश में बोलते हैं टेलीफोन। अगला वर्ड है तापक। तापक को हम इंग्लिश में बोलते हैं हीटर। दीवारी कागज, जिसको दीवार पर चिपकाया जाता है। तो गाइस दीवारी कागज को हम इंग्लिश में बोलते हैं वॉलपेपर। दरवाज़ा। गाइस दरवाजे को हम इंग्लिश में बोलते हैं डोर। अगला वर्ड है खिड़की। गाइस खिड़की को हम इंग्लिश में बोलते हैं विंडो। नेक्स्ट वर्ड है झाड़ू। झाड़ू को हम इंग्लिश में बोलते हैं ब्रूम।
कूड़ादान। गाइस कूड़ेदान को हम english में बोलते हैं डस्टबिन। कपड़े टांगने वाला। गाइस कपड़े टांगने का जो स्टैंड होता है उसको हम english में बोलते हैं हैंगर। चित्रकारी। गाइस दीवार पर जो चित्रकारी लगी होती है उसको हम english में बोलते हैं पेंटिंग। किताबों की अलमारी। गाइस हमारे रूम में एक अलमारी होती है जिसमें किताबें रखी होती है, तो गाइस उसको हम english में बोलते हैं बुक शेल्फ। दोलन कुर्सी। गाइस ऐसी कुर्सी जो दोलन करती है उसको हम english में बोलते हैं रॉकिंग चेयर। अगला वर्ड है फर्श। रूम का जो फर्श होता है उसको हम english में बोलते हैं फ्लोर। अगला वर्ड है बटन। लाइट को ऑफ या ऑन करने के लिए हम जिस बटन का यूज़ करते हैं उसको हम english में बोलते हैं स्विच। साइका। गाइस साइका को हम english में बोलते हैं बंक बेड। नेक्स्ट है चप्पल। गाइस चप्पल को हम english में बोलते हैं स्लीपर। इस्त्री करने का तख्ता जिस पर हम कपड़ों पर इस्त्री करते हैं, तो गाइस इसको हम english में बोलते हैं आयरनिंग बोर्ड। अगला वर्ड है सोफा। गाइस सोफे को हम english में बोलते हैं काउच। पंखा। पंखे को हम english में बोलते हैं फैन। नेक्स्ट वर्ड है पट्टी वाला पर्दा। ऐसा पर्दा जिसमें पट्टी लगी होती है और जिसको एक रस्सी से खींचने पर वो ऊपर या नीचे होता है, तो गाइस इसको हम english में बोलते हैं ब्लाइंड। दीवार घड़ी। दीवार पर जो घड़ी लगी होती है उसको हम english में बोलते हैं क्लॉक। पढ़ने वाला लैंप। गाइस पढ़ने वाले लैंप को हम english में बोलते हैं रीडिंग लैंप। हमारा लास्ट वर्ड है पलंग के बगल की टेबल। गाइस पलंग के बगल में जो टेबल रखी होती है उसको हम english में बोलते हैं बेड साइड टेबल। तो गाइस ये थी आज की कुछ बेडरूम से रिलेटेड वोकेबलरी। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को Subscribe करें। Thank you.